नमस्कार साथियों, उम्मीद करता हूँ आप सब बढ़िया होंगे, मस्त होंगे। हम Class 11th में chapter 3 पढ़ रहे हैं, tatvon ka vargikaran और गुणों में आवर्तिता। हमने कल डिस्कस करी थी डोबेराइनर का त्रिक नियम, न्यूलैंड का अष्टक नियम और लोथर मेयर का नियम। हम आज डिस्कस करते हैं मेण्डलीफ का आवर्त नियम के बारे में और आधुनिक आवर्त नियम के बारे में। चलिए शुरुआत करते हैं। इसके कल का जो मैंने पढ़ाया था उसका इसको शॉर्ट में अगर आप लिखना चाहो तो इस तरीके से अपन जो है, अ, आंसर लिख सकते हैं। बिल्कुल सरल लैंग्वेज में बता रखा है यहाँ पर। डोबेराइनर का त्रिक नियम क्या है, तो यह नियम सर्वप्रथम डोबेराइनर ने दिया था। इस नियमानुसार तत्वों में समान गुणों वाले तत्वों के केंद्रीय तत्व का परमाणु भार अन्य दो तत्वों के परमाणु भार का औसत होता है। जैसे कि समान गुणों वाले तत्व यहाँ पर दे रखे हैं, कौन कौन से दे रखे हैं, एक तो दे रखा है यहाँ पर लिथियम, एक दे रखा सोडियम, एक दे रखा पोटेशियम। लिथियम का परमाणु भार 7 है, सोडियम का 23 है और पोटेशियम का होता है 39। ठीक है, तो यहाँ पे क्या लिखा हुआ कि केंद्रीय तत्व का परमाणु भार अन्य दो तत्वों के परमाणु भार का औसत होता है। तो केंद्रीय तत्व का परमाणु भार कितना है, 23 है। अन्य दो तत्व कौन से, लिथियम और पोटेशियम है। लिथियम का परमाणु क्रम, अ, भार कितना है, 7 है और पोटेशियम का कितना है, 39। इसका औसत निकालो, बटे दो कर दो तो 23। 23 क्या है, औसत हो गया। तो ये डोबेराइनर का त्रिक नियम है। डोबेराइनर साहब ने तीन तीन के जोड़े बनाए और उन्होंने देखा कि उन तीन तीन के जोड़ों में मध्य वाले तत्व मतलब केंद्रीय परमाणु का, केंद्रीय तत्व का परमाणु भार अन्य दो तत्वों के परमाणु भार का औसत भार होता है या आधा होता है। ठीक है, चलिए फिर हमने बात करी थी न्यूलैंड के अष्टक नियम के आधार पर। न्यूलैंड का अष्टक नियम क्या था, यह नियम न्यूलैंड ने दिया था। और संगीत के जो 7 स्वर होते हैं, आपने ध्यान से मतलब संगीत के तो 7 स्वर, सा रे ग म प ध नि सा, ओके। तो जो संगीत के जो 7 स्वर होते हैं उसमें जैसे कि सा के बाद में वापस सा कब आएगा, सा सा, ये सा, सा रे ग म प ध नि, और वापस क्या आता है, सा आता है, है ना। वापस उसके बाद क्या आता है, सेम आता है, सा आता है। तो 1 2 3 4 5 6 7, पहले और आठवां जो स्वर है वो सेम है, पहला और आठवां स्वर सेम है। जैसे कि सा रे ग म प ध नी, ठीक है। किसी से भी शुरुआत करो, इससे शुरुआत करोगे तो 1 2 3 4 5 6, इसके बाद आठवां नंबर वाला वापस रे से रे आ रहा है, घ से घ आ रहा है, म से म आ रहा है, मतलब पहले और आठवें में समानता है। इसी, इसी आधार पर उन्होंने देखा न्यूलैंड साहब ने कि तत्वों को परमाणु भार के हिसाब से जमाया गया है ना। पीरियोडिक टेबल देखना आप, उसमें परमाणु क्रमांक परमाणु भार दोनों दिए हुए, तो परमाणु भार के हिसाब से जमाया गया। तो जैसे लिथियम की, लिथियम से शुरुआत करी, किससे शुरुआत करी, लिथियम से शुरुआत करी, तो लिथियम पहला हो गया एक दो तीन चार पाँच छः सात, आठवें नंबर पर आ रहा वापस सोडियम। तो लिथियम और सोडियम के गुणों में क्या मिली? समानता। ऐसे बेरिलियम और मैग्नीशियम के गुणों में समानता मिली, बोरान और एल्यूमिनियम के गुणों में समानता मिली। लेकिन ये नियम भी आगे तक नहीं चला, क्योंकि जो हायर एलिमेंट हैं जिनके ज़्यादा परमाणु भार है उनके लिए ये वाला नियम वापस लागू नहीं होता। तो देखिए यह नियम न्यूलैंड का अष्टक न्यूलैंड ने दिया था। इस नियमानुसार तत्वों को उनके परमाणु भार के बढ़ते क्रम में व्यवस्थित करने पर आने वाला आठवां तत्व का गुण प्रथम तत्व के गुण से गुण के समान होता है। यह संगीत के सात सुरों पर आधारित था जिसमें आठवें से पुनरावृत्ति होती है। ठीक है, जिसमें आठवें से पुनरावृत्ति होती है। तो चलिए ये तो बात हो गई अपनी डोबेराइनर का नियम और न्यूलैंड का नियम। अब हम बात करें आज मेण्डलीफ का नियम, मेण्डलीफ का आवर्त नियम। तो मेण्डलीफ का आवर्त नियम है तत्वों के भौतिक और रासायनिक गुण, तत्वों के भौतिक और रासायनिक गुण उनके द्रव्यमान के आवर्ती फलन होते हैं। किसके आवर्ती फलन होते हैं? द्रव्यमान के आवर्ती फलन होते हैं भैया, दिख रहा होगा, द्रव्यमान के आवर्ती फलन होते हैं तत्वों के भौतिक और रासायनिक गुण। क्या लिखा है मेण्डलीफ का आवर्त नियम? तत्वों के तत्वों के भौतिक और रासायनिक गुण उनके द्रव्यमान के आवर्ती फलन होते हैं। अर्थात तत्वों को उनके परमाणु द्रव्यमान के बढ़ते क्रम में व्यवस्थित करने पर, तत्वों को उनके परमाणु द्रव्यमान के क्रम में व्यवस्थित करने पर एक निश्चित अंतराल के बाद उनके गुणों में क्या होती है? पुनरावृत्ति होती है। एक निश्चित अंतराल के बाद उनके गुणों में क्या होती है? पुनरावृत्ति होती है। ये किसने कहा? मेण्डलीफ साहब ने कहा। ऐसे ही जो आधुनिक आवर्त नियम है ये क्या कह रहा है भैया कि तत्वों के भौतिक और रासायनिक गुण उनके परमाणु क्रमांक के आवर्ती फलन होते हैं। यहाँ पर इतना सा डिफरेंस है। मेण्डलीफ के आवर्त नियम में क्या बात करी कि तत्वों के भौतिक और रासायनिक गुण उनके परमाणु द्रव्यमान के आवर्ती फलन होते हैं। क्या लिखोगे मेण्डलीफ का आवर्त नियम? तत्वों के भौतिक और रासायनिक गुण उनके परमाणु द्रव्यमान के आवर्ती फलन होते हैं। आधुनिक आवर्त नियम क्या लिखोगे? तत्वों के भौतिक और रासायनिक गुण उनके परमाणु क्रमांक के आवर्ती फलन होते हैं। किसके आवर्ती फलन होते हैं? उनके परमाणु क्रमांक के आवर्ती फलन होते हैं। इस नियम के आधार पर जब तत्वों को उनके बढ़ते हुए परमाणु क्रमांक के क्रम में, बढ़ते हुए परमाणु क्रमांक के क्रम में रखने पर इनके गुणों में क्या है? क्रमिक परिवर्तन होता है और एक निश्चित अंतराल के बाद समान गुणों वाले तत्वों की क्या होती है? पुनरावृत्ति होती है। ठीक है, तो आधुनिक आवर्त नियम मतलब जो आधुनिक आवर्त सारणी देखते हो तो उसमें तत्वों को परमाणु क्रमांक के हिसाब से जमा रखा है, परमाणु क्रमांक के हिसाब से स्टेप बाय स्टेप दे रखा है। और जो मेण्डलीफ का आवर्त नियम है इसमें कैसे जमा रखा है तत्वों को? परमाणु द्रव्यमान के क्रम में। अब मेण्डलीफ का आवर्त नियम थोड़ा समरी आपको समझा देता हूँ, जैसे कि मेण्डलीफ की सारणी, ये है मेण्डलीफ की आवर्त सारणी। देखिए मेण्डलीफ साहब ने इस तरीके से दी थी, और अभी जो आप देख रहे हो आधुनिक आवर्त सारणी, आधुनिक आवर्त सारणी कैसी है? इस तरीके से है।
ये जो सारणी है, ये जो सारणी, ये वाली आधुनिक आवर्त सारणी है, ये वाली आधुनिक आवर्त सारणी है। और जब इसको हटा दे अपन, इसको हम्म ये वाली आपकी आधुनिक आवर्त सारणी और ये वाली मेण्डलीफ की आवर्त सारणी, ठीक है। इसको साइड में कर दिया अपने, वापस चाहेंगे अपन ले लेंगे इसको, कोई दिक्कत नहीं है, अपना ही राज चल रहा है। अब इसमें और इसमें कंपैरिजन करते हैं अपन, ये जो मेण्डलीफ की आवर्त सारणी है इसमें और जो आधुनिक आवर्त सारणी है इसमें अपन कंपैरिजन करके देखते हैं कैसे क्या कंपैरिजन करते हैं। देखो ये जो मेण्डलीफ की आवर्त सारणी है इसमें आपको कितने समूह दिख रहे हैं, कितने ग्रुप दिख रहे हैं इसमें, इसमें आपको नौ ग्रुप दिख रहे हैं। देखना आप ध्यान से, मेण्डलीफ की आवर्त सारणी में कितने हैं, एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ और एक जीरो ग्रुप, कुल मिला के टोटल नौ वर्ग या समूह दे रखे हैं। कितने समूह दे रखे हैं, नौ वर्ग या समूह। जबकि आप यदि इसकी बात करेंगे अपन तो इसमें कितने दे रखे हैं, अठारह। एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ दस ग्यारह बारह तेरह चौदह पंद्रह सोलह सत्रह अठारह, अठारह वर्ग या समूह दे रखे हैं, ठीक है। कितने दे रखे हैं इसमें, अठारह। इसमें कितने दे रखे हैं, नौ दे रखे हैं। नोट कीजिए, मेण्डलीफ की आवर्त सारणी में कितने समूह वर्ग दे रखे हैं, नौ वर्ग दे रखे हैं। आवर्त कितने दे रखे हैं, सात, एक दो तीन चार पाँच छः और ये सात आवर्त दे रखे हैं, ठीक है। लेंथेनाइड और एक्टिनाइड ये यहाँ नीचे दे रखे हैं, लेंथेनाइड एक्टिनाइड्स यहाँ नीचे दे रखे हैं, ठीक है। यहाँ पे आपको थोड़ा दिख नहीं रहा होगा, थोड़ा क्वालिटी बढ़ा दीजिएगा मोबाइल की। सिर्फ अपन इंट्रोड्यूस कर रहे हैं कि मेण्डलीफ की आवर्त सारणी में कितने आवर्त हैं, कितने समूह हैं, ये चर्चा कर रहे हैं। तो कितने समूह आवर्त कितने दे रखे हैं, सात। सात आवर्त आपकी इस आवर्त सारणी में है, इसमें भी सात आवर्त है। ये आधुनिक आवर्त सारणी है, ये वाली, ये वाली आधुनिक आवर्त सारणी है और ये वाली जो है मेण्डलीफ की आवर्त सारणी है। अभी अपन जो बात करते हैं ना, आधुनिक आवर्त सारणी से बात करते हैं, आधुनिक आवर्त सारणी को रीड करते हैं, कहीं पर भी जरूरत होती है किसी का परमाणु क्रमांक देखने के लिए, किसी का परमाणु भार देखने के लिए। आधुनिक आवर्त सारणी बड़ी सिंपल है, इसको चार ब्लॉक में S block, P, P block, D block और एफ ब्लॉक में डिवाइड किया गया है, परमाणु क्रमांक के हिसाब से जमाया गया है। किसी भी एलिमेंट्स को कहाँ बैठा है ढूंढने में कोई दिक्कत नहीं आती है किसमें, आधुनिक आवर्त सारणी में। लेकिन जब आप मेण्डलीफ की आवर्त सारणी की बात करोगे तो मेण्डलीफ की आवर्त सारणी में बहुत दिक्कत, मतलब अपनों ने ये रीड कर रही तो इसको दिक्कत देखने में दिक्कत आएगी कि कहाँ पर कौन सा एलिमेंट्स रखा हुआ है। मेरी बात आप समझ गए होंगे।
तो ये है, नोट कीजिएगा। अब इसमें क्या होगा कि पहला दूसरा, ध्यान से देखिएगा, पहला दूसरा तीसरा चौथा पांचवा छठवां सातवां, पहले से सातवें तक को, पहले से सातवें तक को किसमें डिवाइड किया गया है, A and B, A and B में डिवाइड किया गया है। दिख रहा है ना आपको, पहले से सातवें तक ए बी, ए बी, सभी में ए बी ए बी उपवर्ग है, है ना, उपवर्ग कहते हैं, वर्ग के अंदर उपवर्ग, मतलब पहले से सातवें के अंदर ए बी ए बी उपवर्ग दे रखे हैं, ठीक है। ए बी ए बी जैसे बी उपवर्ग में ये दे रखे हैं, इसमें अलग अलग एलिमेंट्स हैं, जैसे ए वर्ग में ये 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 दे रखा है, इधर से ये, बुक्स का सहारा भी ले सकते हो आप, ये इस तरीके से ये ए बी ए बी उपवर्ग में दे रखे हैं, अलग अलग बांट रखे हैं इनको, ओके। अब ये जो है वापस पहला दूसरा तीसरा आवर्त हो गया। प्रथम श्रेणी द्वितीय श्रेणी में अलग अलग एलिमेंट्स दे रखे हैं, प्रथम श्रेणी में ये एलिमेंट्स हैं, द्वितीय श्रेणी में ये एलिमेंट्स हैं, प्रथम श्रेणी द्वितीय श्रेणी। तो ये जो है चौथे पांचवें छठे आवर्तों को जो है प्रथम श्रेणी द्वितीय श्रेणी में भी डिवाइड किया गया है। उत्कृष्ट गैसों को कौन सा ग्रुप कहा गया है, इसमें जीरो ग्रुप कहा गया है। लेंथेनाइड और एक्टिनाइड को कहाँ रखा गया है, इसमें नीचे रखा गया है। तो ये सामान्य परिचय हो गया। ये सामान्य परिचय किस लिए काम में आ रहा है, हम इसका अब वर्णन पढ़ेंगे मेण्डलीफ का आवर्त नियम का, इसी के आधार पर, इसी के आधार पर ध्यान रखना। जब मेण्डलीफ का आवर्त नियम पढ़ रहे हैं, जब मेण्डलीफ का आवर्त सारणी पढ़ रहे हैं, तो सिर्फ अपने माइंड में मेण्डलीफ की आवर्त सारणी होनी चाहिए, इधर से उधर मिक्स नहीं होना चाहिए कि जब मेण्डलीफ पढ़ रहे हो और अपने माइंड में चल रही है आधुनिक आवर्त सारणी, या जब आधुनिक आवर्त सारणी पढ़ रहे हैं तब अपन मेण्डलीफ की आवर्त सारणी के बाद बारे में अपने ये हो रहा है, तो ऐसा नहीं होना चाहिए। ओके, समझ गए हो ना। ये है आधुनिक आवर्त सारणी, ये है आपकी आधुनिक आवर्त सारणी और ये है आपकी मेण्डलीफ की आवर्त सारणी। ओके, बुक्स उठाइएगा, देखिएगा। अब देखिए मेण्डलीफ की आवर्त सारणी, इसके बारे में कुछ बात करते हैं। ये मेण्डलीफ की आवर्त सारणी की बात कर रखी है। मेण्डलीफ का आवर्त सारणी का आधुनिक रूप पृष्ठ चार देख लिया अपनों ने, दर्शाया गया है। इस सारणी में मेण्डलीफ के बाद खोजे गए अन्य तत्वों को मेण्डलीफ ने नहीं खोजे थे, ये वाले एलिमेंट मेण्डलीफ ने नहीं खोजे, खोजे थे, इनको बाद में रखा गया है बस। तो उत्कृष्ट गैसों को भी प्रदर्शित किया गया है। मेण्डलीफ की मूल आवर्त सारणी में कई रिक्त स्थान थे। मेण्डलीफ की मूल आवर्त सारणी जो थी उसमें कई रिक्त स्थान थे, ताकि आने वाले टाइम में कोई एलिमेंट्स खोज खोजे जाए या रिसर्च किया जाए तो उनको भी जगह दी जाए। तो क्या दे रखा बेटा कि मेण्डलीफ की मूल आवर्त सारणी में कई रिक्त स्थान थे, क्योंकि उस समय तक उन सब तत्वों की खोज नहीं हो सकी थी, हो पाई थी। बाद में उन तत्वों की खोज होती गई और उन्हें यथास्थान फिट करते गए। मतलब ये कह सकते हो कि आपकी जो ये मेण्डलीफ की आवर्त सारणी, इसमें कई खाने रिक्त थे, उसमें बाद में धीरे धीरे उनको रखे गए, जैसे जैसे रिसर्च होती गई, एलिमेंट्स की खोज होती गई, उनको रखा गया। ओके, मेरी बात समझ में आ गई होगी। तत्वों की खोज होती गई और उन्हें यथास्थान फिट करते गए। अब क्या है, सात क्षैतिज खाने हैं मेण्डलीफ के आवर्त सारणी में। देखो आवर्त सारणी को आपको नहीं, आपको जो है अगर आया तो ये वर्णन आपको मालूम होना चाहिए कितने क्या ऊर्ध्वाधर खाने हैं। क्षैतिज मतलब हॉरिजॉन्टल कॉलम होते हैं जिन्हें आवर्त कहते हैं। दिख रहा ना, ये सात क्षैतिज खाने हैं, एक दो तीन चार पाँच छः सात, इन्हें क्या कहते हैं, क्षैतिज हॉरिजॉन्टल। और ये पोजीशन होती है वर्टिकल मतलब ऊर्ध्वाधर, और ये क्षैतिज, क्षैतिज मतलब हॉरिजॉन्टल। तो ये जो है सात क्षैतिज खाने होते हैं जिन्हें क्या कहते हैं, आवर्त कहते हैं। नौ ऊर्ध्वाधर खाने दिख रहे हैं जिन्हें समूह या क्या कहते हैं, वर्ग कहते हैं। अब आवर्त की बात करते हैं। आवर्त सारणी में कितने आवर्त दे रखे हैं, सात आवर्त है। कितने आवर्त दे रखे हैं इसमें, सात आवर्त दे रखे हैं। ये दे रखे हैं भैया सात आवर्त, एक दो तीन चार पाँच छः सात, सात आवर्त दे रखे हैं। अब बात करें, पहले आवर्त में दो तत्व हैं, अतः इसे क्या कहते हैं, लघु आवर्त कहते हैं, है ना। दूसरे और तीसरे में आठ आठ तत्व हैं, इन्हें लघु आवर्त कहते हैं। पहले आवर्त में दो तत्व हैं तो क्या कहेंगे, अति लघु आवर्त। देख, देख रहा हूँ, पहले आवर्त में सिर्फ हाइड्रोजन और हीलियम है तो इसे क्या कहेंगे, अति लघु आवर्त। पहले आवर्त सिर्फ दो एलिमेंट्स दे रखे हैं, दूसरे और तीसरे में कितने दे रखे हैं, आठ आठ तत्व दे रखे हैं, एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ, एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ। तो दूसरे और तीसरे में आठ आठ तत्व हैं, इनको क्या कहते हैं, लघु आवर्त। मेरी बात सुनना, ये जो है, ये दोनों जो है इनको क्या कहते हैं, लघु आवर्त, लघु आवर्त। और ये वाला जो पहला आवर्त है उसको कहते हैं अति लघु आवर्त, अति लघु आवर्त। इसमें सिर्फ कितने एलिमेंट्स दिख रहे हैं आपको, दो एलिमेंट्स दिख रहे हैं, ध्यान से देखना। अब चौथे और पांचवें आवर्त में अठारह अठारह तत्व हैं। चौथे और पांचवें आवर्त हैं, ये चौथा है और ये पांचवा है, इसमें कितने हैं, अठारह अठारह आवर्त हैं। तो दीर्घ आवर्त कहते हैं इसको, क्या कहते हैं, दीर्घ आवर्त, दीर्घ आवर्त। और इन दोनों को क्या कहते हैं, अति दीर्घ आवर्त, अति दीर्घ आवर्त, अति दीर्घ आवर्त। मतलब छठवें आवर्त को कह सकते हैं, इस सातवें आवर्त को एक और नाम दिया गया, अपूर्ण आवर्त भी कहते हैं, अपूर्ण आवर्त, क्योंकि उस समय इसमें क्या है, जगह खाली छोड़ रखी है एलिमेंट्स के लिए कि नए खोजे जाएंगे, उन एलिमेंट्स को यहाँ पर रखा जाएगा। चलिए बात करें, छठे में बत्तीस तत्व हैं, यद्यपि सारणी में अठारह ही दिखाई दे रहे, परंतु लेंथेनाइड श्रेणी के चौदह तत्व वस्तुतः इसी आवर्त के सदस्य हैं, अतः इसे क्या कहते हैं, अति दीर्घ आवर्त कहते हैं छठवें को। चौथे और पांचवें को क्या कहते हैं, दीर्घ आवर्त, लॉन्ग पीरियड्स। छठवें को, छठे, छठे को क्या कहते हैं, अति दीर्घ आवर्त। ओके, छठवें को अति दीर्घ आवर्त कहा जाता है, जिसमें बत्तीस तत्व है। लेकिन आपको दिख कितने रहे हैं यहाँ पर, देखो दिख कितने रहे, अगर आप गिनोगे छठवें आवर्त के तो दिखेंगे आपको कितने दिखेंगे, यहाँ पर अठारह ही दिखेंगे, लेकिन चौदह एलिमेंट्स कहाँ पे ये दे रखे सीरियम से लेकर ल्यूटेशियम इगोतर तक की, ये नीचे रखे गए हैं। ठीक है, ये लेंथेनम सत्तावन और बहत्तर के बीच के जो एलिमेंट है ये यहाँ से लेकर ये दिए हुए हैं, ये तो ये भी ये ये एलिमेंट भी इसी आवर्त के तत्व है, ये अलग आवर्त नहीं है, ये इसी आवर्त के तत्व है। सातवें आवर्त को क्या कहते हैं, अपूर्ण आवर्त कहते हैं, इसमें जगह छोड़ रखी है। तो मेरी बात समझ में आई? मेण्डलीफ के आवर्त सारणी में सात आवर्त हैं। सात आवर्त में पहला आवर्त जो है वो अति लघु आवर्त है, जिसमें सिर्फ दो एलिमेंट हैं। दूसरे और तीसरे आवर्त में आठ आठ तत्व हैं, जिसे लघु आवर्त कहते हैं। चौथे और पांचवें आवर्त में अठारह अठारह तत्व हैं, जिन्हें दीर्घ आवर्त कहते हैं। छठवें आवर्त में कितने हैं, बत्तीस तत्व हैं। यद्यपि सारणी में आपको अठारह तत्व ही दिख रहे हैं, लेकिन जो चौदह तत्व नीचे दे रखे हैं वो भी इसी आवर्त के सदस्य हैं। ये चौदह तत्व ये और ये, ये यहाँ से यहाँ तक और ये से ये तक के एलिमेंट तो, तो किसके हैं, इसके सातवें आवर्त के तत्व हैं। सातवां आवर्त अपूर्ण आवर्त है। सातवां आवर्त क्या है, अपूर्ण आवर्त है। देखिए सातवां आवर्त एक अपूर्ण दीर्घ आवर्त कहते हैं, जिसमें अभी छब्बीस तत्व हैं। इसमें से कुछ तत्व रेडियोधर्मी भी है। सातवें आवर्त में अधिकतर तत्व जो मिलेंगे आपको रेडियोधर्मी तत्व मिलेंगे। तो मेरे हिसाब से आपको आवर्त के बारे में समझ में आ चुकी होगी जानकारी, तो बढ़िया बात है। अब बात करें समूह की, समूह या वर्ग। तो मेण्डलीफ के समय केवल आठ वर्ग थे। कितने वर्ग थे बेटा? केवल आठ वर्ग थे। ये देखिए ध्यान से, मेण्डलीफ के समय केवल आठ वर्ग थे। ये दिख रहे हैं आठ वर्ग, एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ। ये वाला ग्रुप तो बाद में रखा गया है, इसमें तो एलिमेंट्स बाद में रखे गए। शून्य वर्ग जो खोजे गए उनको इसी सारणी में आगे रख दिया भैया कि अपने को स्टडी करने में सुविधा हो रही है, पढ़ाई करने में सुविधा हो रही है, तो आगे रख दिए हैं। तो ये हो गए, मेरी बात समझे आप, ये हो गया। तो मेण्डलीफ के समय कितने, सिर्फ आठ वर्ग थे, एक शून्य वर्ग हो गया। मेण्डलीफ के समय केवल आठ वर्ग थे क्योंकि उस समय तक उत्कृष्ट गैसों की खोज नहीं हुई थी। इनकी खोज होने के बाद सारणी में एक वर्ग और जुड़ा गया है जिसे क्या कहते हैं, शून्य वर्ग कहते हैं। ये वाला शून्य वर्ग है, ये वाला शून्य वर्ग है। इसमें केवल उत्कृष्ट गैसें हैं। इस प्रकार वर्गों या समूहों में कुल संख्या कितनी होगी मेण्डलीफ वाले में, नौ। एक से आठ वर्ग को किसमें, एट, एक से आठ वर्ग और एक शून्य वर्ग, टोटल कितने हो गए, नौ वर्ग। एक से आठ वर्ग और एक शून्य वर्ग, टोटल नौ वर्ग। शून्य और आठवें वर्ग को छोड़कर सभी वर्ग में, शून्य और आठवें वर्गों को छोड़कर सभी वर्गों को ए बी में डिवाइड किया गया है। ये शून्य और आठवें वर्गों को छोड़कर बाकी पहले से सातवें को A B A B A B उपवर्गों में डिवाइड किया गया है। तो जो मैंने समझाया वो मैंने इस पीरियोडिक टेबल में बता रखा है। चलिए आगे बढ़े, हमारा राज चल रहा है, है ना। अब देखो आवर्तों की विशेषताएं, ठीक है, मेण्डलीफ के आवर्त सारणी की विशेषताएं देखो अब क्या क्या दे रखी है, कुछ विशेषताएं पढ़ लेते हैं।
आवर्त, प्रत्येक आवर्त का प्रथम तत्व क्षार धातु और अंतिम तत्व अक्रिय या उत्कृष्ट गैसें हैं, ठीक है। प्रत्येक आवर्त का जो प्रथम तत्व है उसको क्या कहा, क्षार धातु का प्रथम तत्व, और अंतिम क्या है, अक्रिय गैसें हैं, ये दे रखा है भैया। क्षार धातु और अंतिम तत्व अक्रिय या उत्कृष्ट गैस है। एक आवर्त में आगे की ओर जाने पर तत्वों के गुण क्रमिक रूप से बदलते रहते हैं, ठीक है। अगले या नए आवर्त से गुणों में पुनरावृत्ति होती है, ठीक है। आगे बढ़ते हैं तत्वों की संयोजकता के बारे में। आवर्त में बाएं से दाएं एक से लेकर सातवें तक ऑक्सीजन के सापेक्ष तत्वों की संयोजकता एक से सात तक बढ़ती है तथा हाइड्रोजन के सापेक्ष एक से चार तक बढ़ती है, और फिर क्रम घटकर एक हो जाता है। प्रत्येक नए आवर्त की संयोजकता की पुनरावृत्ति है, तत्वों की संयोजकता है ना। आवर्त में बाएं से दाएं वर्ग एक से सात तक ऑक्सीजन के सापेक्ष तत्वों की संयोजकता एक से सात तक बढ़ती है ऑक्सीजन के सापेक्ष, और हाइड्रोजन के सापेक्ष एक से चार तक बढ़ती है, ये बता रखा है, ठीक है। प्रत्येक नए आवर्त में संयोजकता की पुनरावृत्ति होती है। धात्विक या अधात्विक लक्षण, तो किसी आवर्त में आगे की ओर चलने पर धात्विक लक्षण घटता जाता है तथा अधात्विक लक्षण हेलोजन तक क्या होता जाता है, बढ़ता जाता है। तो धात्विक लक्षण घटते हैं और अधात्विक लक्षण क्या होते हैं, बढ़ने का क्रम चलता रहता है। मतलब किसी भी आवर्त में ऐसे चल रहे हैं अपन। तो धन विद्युतीय लक्षण, तो इधर से इधर चलेंगे तो घटेगा, और ऋण विद्युतीय लक्षण क्या होगा, बढ़ेगा, नॉर्मल बात है। तो किसी आवर्त में आगे की ओर चलेंगे तो धन विद्युतीय लक्षण क्रम से धीरे धीरे घटता है और ऋण विद्युतीय लक्षण धीरे धीरे क्या होता है, बढ़ता है, ठीक है। तत्वों के ऑक्साइडों की प्रकृति, किसी आवर्त में बाएं से दाएं जाने पर ऑक्साइडों की प्रकृति प्रबल क्षारीय से प्रबल अम्लीय होती जाती है। जैसे जैसे इधर से इधर चल रहे हैं ऑक्साइड, जैसे N A two O, M G O, L A two O, L two O three, S I O two, P two O five, S O two, C L two O seven, जैसे जैसे ऑक्साइड है ये, है ना, तो ऐसे चलेंगे तो अम्लीय प्रवृत्ति क्या होती जाएगी, बढ़ती जाएगी। जैसे एन ए टू ओ प्रबल क्षारीय है, वैसे ही C L two O seven प्रबल अम्लीय हो जाएगी, क्योंकि उसकी ऑक्सीकरण अवस्था बढ़ती जाती है। चलिए आगे बढ़ते हैं। परमाणु और आयनिक त्रिज्या, तो जैसे जैसे किसी भी आवर्त में इधर से इधर चलते हैं तो परमाणु और आयनिक त्रिज्या क्या होती है, कम होती है, और समूह में ऊपर से नीचे चलने पर बढ़ती है, है ना, बढ़ती है, बढ़ती है, ऊपर से नीचे चलेंगे बढ़ती है, और इधर से इधर चलेंगे तो क्या होगा, घटती है। किसकी बात कर रहे हैं, परमाणु और आयनिक त्रिज्या की। तो नाभिक के केंद्र से परमाणु के सबसे बाहरी कक्ष की दूरी को परमाणु त्रिज्या कहते हैं। किसी आवर्त में आगे की ओर जाने पर परमाणु त्रिज्या नियमित क्रम में क्षार धातुओं से हेलोजन तक क्या होती है, घटती है। मतलब किसी आवर्त में ऐसे चलेंगे तो परमाणु त्रिज्या क्या होती है, एटॉमिक रेडियस जो होती है वो क्या होती है, घटती जाती है। विकर्ण संबंध, अब विकर्ण संबंध क्या होता है, जैसे ये आवर्त दो के एलिमेंट है और ये आवर्त तीन के, तो लिथियम अगले समूह के तत्व है ना, आवर्त सारणी में द्वितीय आवर्त के तत्व तृतीय आवर्त के अगले समूह के तत्व के गुणों से समानता रखते हैं, जिसे विकर्ण संबंध कहते हैं। मतलब बेरिलियम और एल्यूमिनियम के गुण समान होंगे, बोरान और सिलिकॉन के गुणों में समानता होगी, लिथियम और मैग्नीशियम के गुणों में समानता होगी। मतलब इस वर्ग का तत्व इस वर्ग के, ठीक है, अगले आवर्त के तत्व से समानता रख रहा है, ठीक है।
तो द्वितीय आवर्त के तत्व तृतीय आवर्त के अगले समूह के तत्व के गुणों से समानता रखता है। तो ये विकर्ण संबंध हो गया। क्या आवर्त दो के हल्के तत्व लिथियम, बेरिलियम, बोरान गुणों में उन तत्वों से समानता प्रदर्शित करते हैं जो आवर्त तीन में उनके विकर्णीय अभिमुख हैं। तत्वों की इस समानता को क्या कहते हैं? विकर्ण संबंध कहते हैं। लिथियम के गुणों में मैग्नीशियम से समानता प्रदर्शित होती है, बेरिलियम के गुणों में एल्यूमिनियम से, बोरान के सिलिकॉन से समानता रखते हैं। तत्वों के विकर्ण समानता के कारण उनके आयनिक आवेश, आयनिक त्रिज्या के मान लगभग क्या होते हैं? समान होते हैं। ओके, अब बात करें प्रारूपिक तत्व। प्रत्येक वर्ग के प्रथम दो तत्व जो आवर्त दो और तीन में आते हैं प्रारूपिक तत्व कहलाते हैं। आवर्त दो और तीन के तत्व क्या कहते हैं? प्रारूपिक तत्व, क्योंकि ये तत्व उस वर्ग के प्रमुख लक्षणों को के निरूपक हैं। और लिथियम और सोडियम वर्ग फर्स्ट के प्रारूपिक तत्व हैं। लिथियम और सोडियम वर्ग फर्स्ट के प्रारूपिक तत्व हैं। जैसे ये बात करें अपन, ये लिथियम और सोडियम वर्ग फर्स्ट के प्रारूपिक तत्व आ गए, और ये इसमें जो है कार्बन, नाइट्रोजन, ऑक्सीजन, फ्लोरीन, ये क्या है? प्रारूपी तत्व कहलाते हैं। इनको क्या कहते हैं? प्रारूपी तत्व कहते हैं। ठीक है, प्रत्येक वर्ग के प्रथम दो तत्व जो आवर्त दो और तीन में आते हैं, आवर्त दो और तीन में आते हैं, प्रारूपिक तत्व कहलाते हैं, क्योंकि ये तत्व उस वर्ग के मुख्य लक्षणों को रिप्रेजेंटेटिव करते हैं। लिथियम और सोडियम वर्ग एक के प्रा-, प्रारूपिक तत्व है। अब आगे बात करें ये वर्ग दो और तीन की, ये लिथियम, सोडियम, बेरिलियम, मैग्नीशियम प्रारूपी तत्व, इनमें बोरान, एल्यूमिनियम है, कार्बन, सिलिकॉन, नाइट्रोजन, फास्फोरस, ये प्रारूपी तत्व हो गए। इनको प्रथम दो तत्व क्या कहलाएंगे? प्रारूपी तत्व कहलाएंगे। ठीक है, ये प्रारूपी तत्व हो गए। अब बात करें वर्गों या समूह की विशेषताएं। वर्ग या समूह की विशेषताएं, वर्ग या समूह किसको कहते हैं बेटा? ये जो है, ये इनको क्या कहते हैं? वर्ग, वर्टिकल पोजीशन, इनको क्या कहा जाता है? वर्ग कहा जाता है। वर्टिकल पोजीशन पर क्या है? ये वर्ग है। तो इनकी पोजीशन देखते हैं। वर्गों या समूह की विशेषता है तो परमाणु तथा आयनिक त्रिज्या, तो ऊपर से नीचे चलने पर परमाणु और आयनिक त्रिज्या क्या होती है? किसी वर्ग में बढ़ती जाती है। ऊपर से नीचे चलने पर परमाणु और आयनिक त्रिज्या क्या होती जाती है? बढ़ती जाती है। ठीक है, क्रमिक वृद्धि होती जाती है। धात्विक, धात्विक लक्षण ऊपर से नीचे चलेंगे तो क्या होगा जाएगा? घटता है। धात्विक लक्षण और अधात्विक लक्षण, किसी वर्ग में नीचे की ओर जाने पर धीरे धीरे अधात्विक गुण क्या होता जाता है? घटता जाता है। अधात्विक गुण जो है, अधात्विक गुण घटता है, अधात्विक गुण घटता है और धात्विक गुण बढ़ता है। सॉरी, धात्विक गुण, धात्विक गुण ऊपर से नीचे चलेंगे तो क्या होगा? बढ़ता है, धात्विक गुण बढ़ता है। ठीक है, किसी वर्ग में ऊपर से नीचे चलने पर धात्विक गुण क्या होता जाता है? बढ़ता है।
ऑक्साइडों की धन विद्युतीय और ऋण विद्युतीय लक्षण, तो जैसे जैसे ऊपर से नीचे चलेंगे धन विद्युतीय लक्षण बढ़ता है और ऋण विद्युतीय लक्षण क्या होता जाता है, घटता जाता है, किसी वर्ग में ऊपर से नीचे चलने पर, किसी वर्ग में ऊपर से नीचे चलने पर। ऑक्साइड की प्रकृति किसी वर्ग में नीचे की ओर जाने पर धातु ऑक्साइडों का क्षारीय लक्षण क्या होता जाता है, बढ़ता जाता है, और अधातु ऑक्साइडों का अम्लीय गुण क्या होता जाता है, घटता जाता है। बहुत बढ़िया बात है। आवर्त सारणी की उपलब्धियां जो अपन आधुनिक ये सॉरी मेंडलीफ की आवर्त सारणी पढ़ रहे हैं, अध्ययन में सहायता मिली, आसानी से अध्ययन कर सकते हैं अपन, ठीक है, कि कैसे इनको क्लासीफाई किया गया है, कितने वर्गों में, कितने आवर्त में इनको बताया गया है, कहाँ पे कौन सा एलिमेंट रखा हुआ है। तो मेंडलीफ ने अच्छी कोशिश करी मतलब आवर्त सारणी को समझाने के लिए। उसके बाद में मेंडलीफ की आवर्त सारणी के बाद में मोस्ले की आवर्त सारणी आई, जो आधुनिक आवर्त सारणी अपन पढ़ते ही हैं। ओके, नए तत्वों की खोज में सहायता मिली, परमाणु प्रहर ज्ञात करने में, संदेहपूर्ण परमाणु भारों के संशोधन में, ठीक है, ये सारी चीज़ें आई। हाइड्रोजन के स्थान, अधिक परमाणु भार वाले तत्वों का इसकी जो है, ये क्या दे रखा है ये आगे, हम्म चौथा। अब इसके दोष भी हैं मेंडलीफ की आवर्त सारणी के दोष। दोष में क्या है, हाइड्रोजन को सही जगह नहीं दे रखी, हाइड्रोजन का स्थान सही नहीं है। हाइड्रोजन का स्थान, हाइड्रोजन के गुणधर्म पहले वर्ग की क्षार धातुओं और सातवें वर्ग के हेलोजन तत्व दोनों वर्गों के तत्वों के गुणधर्मों से मिलते जुलते हैं। तो हाइड्रोजन को क्या करा इन्होंने, दो दो जगह रख दिया मेंडलीफ साहब ने। हाइड्रोजन को क्या कर रखा, दो दो जगह रख दिया। कहाँ पे है ये हाइड्रोजन साहब को यहाँ पर रख रखा होगा दो दो जगह। एक तो एक तो ये रख रखा है और एक यहाँ पर भी रख रखा है हाइड्रोजन को, क्योंकि इनसे भी गुणों में समानता प्रदर्शित करता है और इनसे भी गुणों में समानता प्रदर्शित करता है हाइड्रोजन। तो हाइड्रोजन का स्थान फिक्स नहीं किया इन्होंने, किसने, मेंडलीफ साहब ने हाइड्रोजन के स्थान को फिक्स नहीं किया। अधिक परमाणु भार वाले तत्वों को कम परमाणु भार वाले तत्वों के पहले रख दिया, जो कि गलत है। असमान तत्वों को एक साथ रखा है इसने, कहीं कहीं दे रखा है ये असमान तत्वों को एक साथ रखा गया है। समान तत्वों को अलग अलग रखा जाना, समान तत्वों को अलग अलग रख दिया भैया, जबकि उनको एक साथ स्टडी करने में सुविधा होती है, ये गलत बात है। आठवें वर्ग में तीन तीन तत्वों को एक साथ रखा जाना, समस्थानिकों का स्थान फिक्स नहीं किया गया है, अक्रिय गैसों के स्थान को भी फिक्स नहीं किया गया, इसलिए लास्ट में रखे गए फिर बाद में अक्रिय गैसों को, ठीक है। दुर्लभ मृदा तत्वों का स्थान उपयुक्त नहीं था, जो दुर्लभ मृदा तत्व जो लेंथेनाइड्स और एक्टिनाइड्स हैं उनका स्थान भी फिक्स नहीं था। तो ये चीज़ें हैं। तो ये हो गया अपना मेंडलीफ का आवर्त नियम, मेंडलीफ का आवर्त नियम। ओके, चलिए नेक्स्ट लेक्चर में हम बात करेंगे आधुनिक आवर्त नियम के बारे में। किसके बारे में? आधुनिक आवर्त नियम। क्योंकि वीडियो बड़ा हो जाएगा इसलिए इस वीडियो को मैं यहीं एंड करना चाहूँगा। चलिए साथियों, मिलेंगे फिर नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए ओके बाय।